प्रांत संगेचालक जी उपस्थित अन्य अधिकारी गणा मेरे सामने विराजित अथ्वा अंतर्त आने पर उपस्थित सभी विशेश निमंत्रित माता भगिनी नागरेक सज्जन एवं आत्मिय स्वमिसेवक बंदुगन एक वर्ष के विराम के पश्चा फिर से हम खुले मैदान में भले ही कम संख्या में एकत रोपस्थित है करन्तु पूरी संख्या में अन्याने केंद्रों पर उपस्थित है और यह वर्ष अपनी स्वतंत्रता का पचत्तरवा वर्ष है पंद्र अगस्ट उन्रीस स्वतंत्र हुए स्वतंत्र बनने की प्रक्रिया का प्रारम्भ उस्वाधिनता के कारण हम कर पाए यह अपने देश को चलाने के सूत्र हमने अपने हाथ में उस दिन लिये अब चलाते चलाते अपने देश को स्वतंत्रता क्यों चाहिए इसके बारे में भी अपने देश में संगर्ष हुआ स्वतंत्रता के लिए संपूर्ण भारत में समाज के सभी वर्गों से देश के सभी क्षेत्रों से लोगों ने परिश्रम किये संगर्ष किये बलिदान दिये त्याग और बलिदान की हिमालय खड़े किये स्वतंत्रता और परतंत्रता इसके बारे में सबकी कल्पनाएं समान सी थी यानि 1857 के पहले 1830 के दशक में दक्षन भारत में वीरपांडय कट्टे बोमन के नेत्रुतों में जो हुआ संगर्ष बृटिशों के साथ उसका उसकी घोशना करते समय एक पढ़ा गया उसको कुंडरा नाम के ग्राम में पढ़ा गया इसलिए उसको कुंडरा का डिकलेरेशन कहते हैं उसमें यह कहा गया कि यह जो विजेशी बाहर से आये हैं इनका रंग सफेथ है इसलिए पूजा में कपूर और भोजन में नमक महांगा हो जाएगा अगर हमने इनको यहां राज्य करने दिया तो और बहुत बात में महात्मा गांडी जी ने और एक सत्याग्रा की शुरुवात मुठी भर नमक उठाते हुए की कहते ही कि उसके कारण अंग्रेजों के विशाल सामर्याज्य की बुनियात की मिट्टी खसकी तो इस प्रकार कुछ समान भाव समान से भाव सबके मन में थे आपस में संप्रक नहीं था तो भी कि और इसलिए इसी कई बाते समान सी पाई जाती है वो संगर्ष में है ऐसा एक संगर्ष हुआ और उसके फले स्वरूप हम 15 अगस्त को स्वतंत्र हुए परन्तु कालांतर में स्व की कल्पना ढिली पड़ी अस्पष्ट हुई उसके कारण स्वतंत्र होना यहने क्या होना अपना स्व क्या है यह पता नहीं स्व का विश्मरन तो बहुत दिनों से चल रहा था और इसलिए स्व को भूल गए तो स्वजनों को भी भूल गए और आपने आपस में ही भेद इतने बड़े हो गए उससे हम जरजर हो गए एक दूसरे को बराबरी से देखने के लिए तैयार नहीं आपस में संगर्ष पंथ प्रांत जाती भाषा सप्रकार के भेद जो विविधता थी उसकी चवडिद खाईयां बन गई हमको बाटने वा और इसलिए जो चुनोतिया उस समय की थी उसके सामने एक स्पष्ट नीती लेकर हम खड़े नहीं हुए कभी इधर कभी उदर इसी ढुलमुल बात चली इसका लाव विदेशों ये लिया और जिस दिन हम स्वतंत्र हुए उस दिन स्वतंत्रता के आनंद के साथ साथ एक अत्यंत दुर्धर वेदना भी हमने अपने मन्न में अनुभव की उट्टी सभी तक गई नहीं है अपने देश का विवाजन हुआ अत्यंत दुखद इतिहास है वो परन्तु उस इतिहास के सत्य का सामना करना चाहिए उसको जानना चाहिए जिस शत्रता और अलगाओं के कारण विभाजन हुआ उसकी पुनरावृत्ति नहीं करनी है उसकी पुनरावृत्ति टालने के लिए और खोड़ी हुई हमारी अखण्णता और एकात्मता को वापस लाने के लिए उस इतिहास को सबने जानना चाहिए विशेशकर नई पीड़ी ने जानना चाहिए क्योंकि अब जो पीड़ी है वो उसके बाद उसने जन्म लिया है उसको जानना चाहिए ताकि उसकी पुनरावृत्ति नहों खोया हुआ वापस आ सके खोये हुए बिचुड़े हुए वापस गले लगा सके परंदु इस प्रकार की एकात्मता और अखंडता की पहली शर्त रहती है भेद रहित समताध रिष्टित समाज पहले हमने अपने स्व़ को भुला दिया स्वजनों को भुला दिया तो भेद जरजर हो गए इसलिए हजारों मील दूरी से मुठी भर लोग आये हमसे बरबर लोग आये और हमको पादाकरांत करते चले गए ये बार बार हुआ एक बार नहीं हुआ हुण शक बरबर यवन अपने सुना है तब से लेकर तो बिटिशों के अपने यहाँ पर राजा बनने तक यही इतियास हुआ और इसलिए मूल जो अपना स्व़ है उसके आधार पर अपने स्वजन उनके प्रती आत्मी अता पूर्ण व्यवहार यह होना चाहिए क्योंकि अपने जैश में उस्व के विस्मरण के कारण अपनों के विस्मरण के कारण जातिगत विशमता की समस्या बहुत पुरानी है बहुत लोगों ने उस विशमता को हटाने के लिए प्रयास किया विशमता मूलक जो व्यवस्था है थी उनको निकाल दिया समता जिटित व्यवस्था लाने का प्रयास किया लेकिन व्यवस्था तो व्यवस्था है वो एक धाचा है आखिर चलाने वाला उसका उप्योब क्या करता है उस पर निर्भर है चलाने वाले के मन में अगर समता है तो व्यवस्था समता की पोशक होती है व्यवस्था तो बदलेगी विश्मता मूलत व्यवस्था टिक नहीं सकती अप्राकृतिक है और इसलिए वो जाएगी ठीक से जाए इसको देखना इतना ही काम रहता है लेकिन व्यवस्था बदलने के साथ साथ या उसके पहले मन बदलना चाहिए भेद की भावना मन में रहती है मन से वचन कर्म और वानी में प्रगट होती है और विचार में प्रगट होती है व्यवस्था में प्रगट होती है और इसलिए उस व्यवस्था के साथ साथ इस मन को बदलने का प्रयास होना चाहिए, संग के स्वन्षयोक सब प्रकार के प्रयास करते है, बुद्धी से वाणी निकलती है, विचार से आप दिमी बोलता है, तो उस विचार में समाज के भेद बढ़ाने वाली भाषा नहीं चा प्रसंग होते रहते हैं, हर प्रसंग पर भाष्य करते समय, लोगों को रहा दिखाते समय, उनको आपस में जुडने की प्रेम को बढ़ाने के भाषा होनी चाहिए, संवात सकारात्मक हो, इसलिए सामाजिक समरस्ता मंच के माध्यम से, गतिविदी के माध्यम से, संग के व्यवस्था गत्व व्यवहार भी बदले, इसलिए मंदिर पानी स्मशान सबका एक हो इहां से प्रारंब हो, इसका प्रयास भी अनेक वर्षों से स्वन्चो कर रहे हैं, धिरे धिरे आगे बढ़ रहे हैं, सब प्रांतों में प्रयास टल रहा है, प्रंतु मन से जाने के ल और इसलिए परवत्य वहारों में आपस का मेल जोल, मिल जुल कर जैन तिया, पुन्यति थिया, विशेश उत्सव, इनको करना, जैसे समाज मिलता जुलता है, वैसे परिवार भी समाज के विभिन वर्गों के आपस में मित्रता करें, आना जाना, उटना, बैटना, परवत् के घर जाना, परिवार सहित, परिवार सहित घर पर बुलाना इस प्रकार के अनवप चारिक, पारिवारिक संबंद उत्पन्नों, ये काम संगकी शाखाओं के माध्यम से, और सामाजिक समरस्ता मंच नामक गतिविती से, संग स्वयं सेवक कर रहे हैं, क्योंकि भेद रहित, समतारिष्टित समाज स्वातंत्र के टिकने की गैरंटी है और राष्ट्र के एकात्मता का अधिश्ठान है भारत की अखंडता और एकात्मता की ये जो शर्था है वो कोई नई बात नहीं है भारत में चलती आई हुई बात है सनातन काल से चलती आई है उसके लिए लोग काम भी करते आये हमारे इतिहास में प्राचिन समय से लेकर अब तक बहुत उधारण है बहुत परवाय से है जिससे बार-बार इस एकात्मता का और अधिश्ठान मजबूत बनाया गया है श्री गुरुतेक बादुर जी महराज का 400 सालावा प्रकाश वर्ष है उनका बलेदान क्यों हुआ था इसलिए हुआ था कि यह जो भारत वर्षा की चलती आई हुई एकात्मता की प्रेम की अखंडता की प्रंपरा है उसका आधार तो यही है कि हम सम्भी विधताओं को स्विकार करते पूजा की भी विधताओं को स्विकार करते और उस समय देश में यह अत्याचार चल रहा था कि अपनी पूजा बदलो नहीं तो मरो तो कश्मीर से लोग गुरुजी के पास आए हाथ जोड़कर सुरक्षा के लिए विनंती की तेक बाद दूर जी चले गए दिल्ली बाद्शा के सामने और अपने धर्मश्रद्धा का परीचे देते हुए उनका बलिदान हुआ उन्होंने अपना सिर दे दिया परंतु भारत वर्ष में इस प्रकार की पूजा की स्वतंत्रता बनी रहेगी सब की पूजा स्विकार होगी कोई एक दूसरी के पूजा पर जबर्दस्ति नहीं कर सकता यह जो अपने भारत वर्ष के संस्कृति का सार है उसको उन्होंने दिया नहीं सिर दिया सार नहीं दिया इसलिए हिंद की चादर कहला है भारत वर्ष की स्वतंत्रता भारत वर्ष की एकात्मता अखंडता के लिए बलिदानों मिनी वीरों की सनातन काल से जो आकाश गंगा यहां चली आ रही है उस आकाश गंगा के वे सूर्य से थी कि वह कलपना हमारी समान सी है और प्राचिन काल से चलती आई है स्वतंत्र जीवन कैसा होता है स्वतंत्रता क्या है सबके सुख की कलपना है मंत्र पुष्प में हम कहते हैं अपुत्रा पुत्रिनस संतु पुत्रिनस संतु पुत्रिना अधना सधना संतु सर्वे संतु निरामया सर्वत्त का भला ऐसा कहते हैं सबके सुख की कलपना किसी को नहीं छोड़ा वसुधाईव कुटुम्बकम मानकर सब जिसमें सुखी हो और सब को एक साथ सुखी करने वाला मनुष्य मात्र के तीनों पुरुशार्थ एक साधने वाला मनुष्य समोश्र्ष्टु को एक साथ सुखी कर सकने वाला अर्थ कामों को नियंत्रण में रखकर मोक्ष के तरफ च कि अनुभूती आधारित है हमारे स्वतंत्रता की वह आध्यात्मिक कल्पना है और इसलिए हम जानते हैं पसायदान में उस्वतंत्र सुखी जीवन की कल्पना ज्यानेशोर महराज ने की है जे ख़डांची व्यंकटी सांडो तया सतकर्मी रतिवाडो भूता परस्परे पड़ो महित्र जीवान से दुरितान से तिमिरदावो विश्व स्वधर्म सूर्य पाओ जो जे वांचील तोते लाहो प्रा प्राणी मात्र में प्रस्पर सवहार्द प्रेम आत्मी अता का संबंद हो कि सबके संकट दूर हो कि सब अपने अपने स्वधर्म को अनुभूत करके चले स्वधर्म पर चले तब सबकी इच्छाय पूरी होगी प्राणी जात व सुखी होंगे जिनमें प्राणे वो सब सुखी होंगे सुख दुख्या अनुभव कर सकने वाले सब सुखी होंगे रविनाय टागोर ने बाद में कहा कोई अलग बात नहीं की चित्त जथा भय शून्य उच्च जथा शिर जहां चित्त भय से शून्य हो जहां गर्व से माथा उंचा करके चल सके जहां ज्यान मुक्त हो जहां दिन रात विशाल वसुधा के खंडोंग में विभाजित कर छो पूर्ण मानावता के एकता की कल्पना जहां हर वाक्त के रिदय की गहराई से निकलता हो सत्य पर चलने की कल्पन हर दिशा में कर्म के अजस्त्र नजी के स्रोट फुटते हो और निरंतर अबादित बहते हो निरंतर कर्मशी लता आधि आधि जो पूरी कविता उनकी है वो हमारे स्वतंत्र जीवन की कल्पना देती है और उसके पीछे जो स्वह है उसका आधार आध्यात्म है इस पश्ट करती है और इसलिए योगी अर्विंद जिनके डर्सों भी जहनत्य है उन्होंने भी यही बात कही है हमारे स्वह का अधिश्ठान स्पश्ट किया है हमारे राष्ट्रियता की कल्पना को उच्चरव से कहा है गांदी जी इसी आधार पर बोलते थे उनको सबूत की आवश्चकता पड़ी तो धर्मपाल जी ने सबूत जुटाए और आजीवन तपस्या की उसके आधार पर उन्होंने भारत वर्ष के ब्रिटिश का प्रभाव होने के पहले के जीवन का जो चित्र सबूतों सहित किया प्रमाणी तयर वो चित्र भी उनकी भी शताब्दी है जन्मशताब्दी वो चित्र भी इसी बात की पुष्टी करता है हमारी इस स्वकी कल्पना का आधार अध्यात्म आधारित परस्पर व्यवहार था संतुलित व्यवहार था आत्मिय व्यवहार था उसको हम धर्म कहते हैं और उस धर्म के उदय से सब सुखी होते हैं चावरकरजी ने कहा कि जब ऐसा हिंदू समाज खड़ा होगा संगटित तो वो गीता की ही बात करेगा और अपने उद्देश्य को वसुधाईव कुटुम बकम यही बताएगा क्योंकि हम किसी को पराया माने नहीं सकते ऐसा हमारा जो अध्यात्मिक राष्ट्रियता का स्वह है वो उदय होने से दुनिया के सारे जगड़े समापत होंगे खोया हुआ संतुलन वापस आएगा और ऐसा मानव धर्म उदित होगा हिंदू धर्म उदित होगा तो फिर परिणाम ये भी होगा कि मनुष्यों के कलहों पर जिनके दुकान चलते हैं और उनके खोये हुए संतुलन पर जो अपना उल्लू सिधा करते हैं उनके दुकान बंद हो जाएंगे और इसलिए हम देखते हैं कि यह नहों भारत एक विकास के रहा पर बड़ा बनने की रहा पर चल पड़ा है यह हो न पाए हिंदू समाज अपने स्वह को समझ न पाए और वैसे ही कटा बटा रहे इसलिए बहुत प्रयास चल रहे हैं जो जो भारत का है उसकी निंदा करना जो जो भारत की है उसकी निंदा करना भारत के जीवन की भारत के धर्म की भारत की परंपरा की इतिहास की वर्तमान की व्यवस्थाओं की सब की निंदा करना भारतियों के रुदय में स्वयम के बारे में ही अश्रद्दा उत्पन करना ऐसे प्रयास चलते हैं इतने प्राचीन जिवन से दुनिया देख रही है कि उस जिवन में इतने लंबे समय से चलते हुए मूल्य है मनुष्य जीवन को स्थिरता देखे सुख देते तूटन से बचाते अधब पतन से बचाते ऐसे मूलियों से युकता हमारा जीवन है उन मूलियों पर हमला होता है बोल के भी होता है निंदा करके भी होता है और विभिन्न माध्यमों से बहुत सुक्ष मरीती से भी होता है ऐसा स्थूल और सुक्ष में एक सांस्कृतिक आक्रमन भी लगातार चल रहा है इस भय से कि अगर ये सारी बाते भारत में ठीक हो गई तो हम नहीं चल पाएंगे और गटबंदन भी ऐसे लोगों ने बना लिया है सम्मीलित प्रयास करते हैं और भारत में हम देखते हैं कि इसको पहचान कर इसके उपाय में चलना चाहिए समाज को ठीक दिशा में चलाने के प्रयास करने चाहिए सब ऐसा नहीं करते हैं विशेशकर इसके व्यवस्था को चलाने का भारत की जो जाहित्वधारी लोग है राज्यों में है के द्र में सब लोग है लेकिन कभी-कभी ऐसा व्यवार दिखता है यहने एक भारत का ही राज्य है दूसरा भी भारत का ही राज्य है उसकी पुलिस आपस में युद्ध करती है गोलियों सो लोग मारे जाते है हम एक देश के बाती है कि क्या है अपनी राजनीतिक्स परधा के चलते और सरकारों का विरोध खड़ा होता है पारिटीों का है चलता है लेकिन सरकार्य व्यवस्था के अंदाई व्यवस्था तो एक है सम्विधान के ताहत बनी है सम्विधान के ताहत हम फेडरल स्ट्रक्चर है लेकिन सम्विधान के ताहत ही वी दी पीपल आफ इंडिया हम एक देश के लोग है हमारा एक देश है गवस्था हैं हमने फेडरल बनाई है लोग फेडरल नहीं है कि संपूर्ण जन एक जन एक राठ रहे हैं लिकिन ऐसा पोशक व्यवहार सत्ता में बैठे लोगों का भी होता हुआ नहीं दिखता तो समाज को कहां से उद्बोधन मिलेगा कहां से पत्क्रदर्शक पात्रिय मिलेगा अपने राजनीती कुल्लों को सिधा करने के लिए ऐसे चलकपट चलते हैं उसमें समाज के मन का क्या होता है समाज में जो भेद है उनको मिटाया जाता है कि उनको और चवड़ा किया जाता है इसकी परवान्त करते हुए होता है अब समाज को ही बचना पड़ेगा इन बातों को पहचानते हुए क्योंकि यह शड़ियंत्र चलते हैं असंतो उचुत्पन्न करना निमित्त तो मिलते हिए इतने बड़े समाज में इतने लंबे चौटे देश में चोटा भी निमित है उसको प्रचार के साधनों के आधार पर बहुत बड़ा करके बताना, असंतोष उत्पन्न करना, आपस में विरोध उत्पन्न करना, जाती से जाती को लड़ाना, प्रदेश को, भाषा से भाषा को लड़ाना, कला उत्पन्न करना और आतंक का वातावरण उत्पन्न करते हुए इसको शमन करने चाहने वाले शक्तियों को दबाने का प्रयास करना और एक तरह से देश में अराजकता उत्पन्न हो ऐसा प्रयास करना ये भी प्रयास टल रहे है और तकनिकी क्या अधार पर नहीं नहीं बाते जो आ रही है वो और आग में घी डालने का काम कर रही है कि नियंत्रण नहीं है उसका ओटीटी प्लैटफॉर्म से उस पर कैसे कैसे चित्रा आते हैं क्या क्या आता है अभी तो कोरोना में बालकों के हाथ में भी मूबाइल आ गया और ऑनलाइन तो देखे ही रहे और क्या देखते क्या नहीं इसका कोई नियंत्रण नहीं और ओटीटी प्लैटफॉर्म पर क्या दिखाना इसका भी कोई नियंत्रण नहीं देश में तरह तरह के नशीले पदार थाते उनकी आदते बढ़ रही है वो कैसे रोकी जाए कैसा हो पता नहीं उच्च वर्ग से लेकर तो बिल्कुल आखरी आदमी तक समाज के जितने भी स्तरह सब में भयंकर व्यसंद और उस व्यापार से जाने आने वाला पैसा किसके हाथ में जाता हम सबको पता है देश वी रुजवी कारियों में उसका उप्योग होता है सीमापार के देश उसको प्रोच्षान करते हैं कि ऐसी सारी बाते चल रही है और नियंत्रित बाते भी बढ़ रही है बिटकॉइन जैसी करंसी है किस राष्ट्र का किस नियम का उस पर नियंत्रणे मुझे नहीं पता इस पर्दा खड़ी हो रही है इन सब बातों को नियंत्रित करना समाज के हित में चलाना ड्रग्ज जैसे व्यसनों का पूर्ण निरासों इसका प्रयास करना यह शासन को करना चाहिए करना पढ kilos परहन तो अपना काम आज नें कि कल करेगा करने का प्रयास कर मि रहा है था वो यसन श्यस्विया आज ने कल होगा परहनु तब तक के लिए इसका बैचने क्या कर और बाद में भी बैचनी की क्या बात है कैसे होगा प्योधित То समाज का मन तयार होना चाहिए नई पीड़ी का मन तयार होना चाहिए बालकों का शिशुओं का मन घर में तयार होता है नवतरुन होने के बाद जब दुनिया में जाता है और दुनिया के आगे खड़ा होता है तो उस व्यक्ति को क्या लेना क्या नहीं लेना क्या ठीक है क्या गलत है इसका विवेक जो मिलता है वो घर से तयार हो के मिलता है माता पिता के आचरण के उधारण से मिलता है घर में जो अपनी कुलरी तिया पद्धतिया चलती है उसके संस्कारों से मिलता है उनको ठीक करने से बहुत सारी बात कि बिना शासन के भी हम कर पाएंगे और इसलिए कुटुम्ब प्रबोधन की गतिविजी हमारे स्वन्सक चलाते हैं कि सब्ता में एक बार कुटुम्ब के लोग बैटते और आपस में समवात करते हैं मुक्त चर्चा करते हैं सवा भाषा, स्वभू शाय अपना भजन, भवन, ब्रौण, भोणं किस प्रकार से चलता है कम से कम अपने घर की चोखट के अंदर हम लोग अपने स्व के आधार पर आचपन करते के लिए घर में अपनी भाशा बोलते कि नि Candice कि रखोपर अपना अस्ताक्षर करते है तो अपनी मात्रुभाशा में करते हैं कि नि करना चाहिए जहां टाल सकते विदीशी भाषा को टालो, जहां उसका उप्योग है और जहां अनिवारी है, वहां तो करना ही पड़ेगा, करेंगे भी, हमको किसी भाषा से थोड़ी पैर है, परंतु स्वा भाषा, स्वा भूशा, अपना भजन, अपना भोजन, इसका एक महत्व है, स्वा का ज्यान, परंपरागत रीती से पीडी दर पीडी बनता रहे, इसलिए, इसलिए उस आचरन के बारे में चर्चा, और मैं अपने लिए रोज कुछ करता हूं, परिवार के लिए रोज करता हूं, समय देता हूं, पैसा देता हूं, देश समाज के लिए रोज क्या करता हूं कितना खर्चा रोज करता हूं इसका विचार होके ऐसे छोटे-छोटे संकल पर लेना और उसके आधार पर परिवार में सब लोगों का मन बनना चाहिए नई पीडिका भी बनना चाहिए तो इस प्रकार के विपरित वातावरण में भी उनकी प्रतिकार शक्ति-जागृत रहन करने से वह उचित का ही चैन करेंगे स्वाभाविक तहा तो उनका जुकाव अच्छे के तरफी है केवल उसके लिए पोशक उनके मन बुद्धी के संसकारों को बनाना चाहिए उसके लिए गतिविधी चलती है हमारे स्वाइन सेवक भी और अन्यानेक लोग भी यह काम कर र बीच में कोरुणा गया कोरुणा के पहले लहर काम ने बड़त अच्छा सामना किया दूसरी लहर ने बहुत ज्यादा नुकसान किया हम सब समाज में एक दुख्ध का अनुभो कर रहे है नई पीड़ी के कई होनहार लोग सक्रिय लोग इस कोरुणा ने उठा लिये हम में से असमय उठा लिये उसका बहुत दुख्ध है उनके प्रतिसरदान लिये है लिकिन वो होने के बाद भी तुरंत सावधान होकर पूर होटनी जान को हठेली लेकर हठेली पर लेकर दूसरे लिएखर का भी सामना किया यह ठैस्वी प्रतिकार किया एप और तीसरे लिए हैं कि शन्हुत कर रहा है हम भी उसमें सब बागे तीसरे लहर के आशंका है अब दिन बदिन और मद्धिम पढ़ते जा रही है लगता है कि नहीं आएगी अत्वा आएगी तो बिल्कुल परिणाम कारट नहीं होगी लेकिन किसी अनुमान पर निर्बर नहीं रहना चाहिए तैयारी पूर्य होनी चाहिए गाउं स्तर तक हर गाउं में पास साथ कोरोना योद्धाओं की तोली तैयार रहे इसलिए संगने देश्वर में प्रशिक्षन का कारेक्रम लगभग पूरा कर लिया है और उसके आधार पर इस कोरोना से लड़ाई होगी ठीक से होगी आएगा नहीं ऐसी आशा करते हैं लेकिन आएगा तो क्या करना उसकी पूरी तग्यारी है और हम इस कोरोना को मात देंगे उसके नुकसान हुए है, दो साल चला तो, आर्थिक खेत्र में नुकसान हुआ है, बहुत नुकसान हुआ है, परण तो हमारा समाज उससे दबा नहीं है, आर्थिक खेत्र में भी उस नुकसान को पूरा करने का आत्मविश्वास दिखता है, लोग बोलते हैं, और किसी-किसी कि आर्थिक अर्थायाम के क्षेत्र में तो सब पुर्ववत हो गया और आगे बढ़ गया ऐसा विवृत्ता आता है कि स्वा के बारे में अपने समाज की प्रोरुत्ती निश्चित रूप से बढ़ी है अभी राम मंदर का धन संग्रा हमने किया गाउं गाउं जाके तो वहां भी यही अनुबवा है उस फूर्त रूप से समाज के सभी जाती वर्गों का सभी भवगोलिक शेत्रों से उत्तम सहयोग मिला और एकी भावना की कारण कि कुछ हमारा हमने वापस लाया है उसको खड़ा कर रहे हैं सब लोग राम की पूजा करने वाले लोग नहीं थे पर उन्तु सबका योगदान है सबका उत्सा है और वुष्व प्रगट भी हो रहा है वो उत्सा प्रगट भी उस आत्मीश्वास का परिणाम भी दिख रहा है अभी आलीम्पिक और प्हुर्आ उलिम्पिक में कितने मेडल ओ प्हुल्ट कि में एक गोल्ड कि दो सिल्वर और चार ब्रॉंज याने स्वरण रोप्य और कांस्य और पहरा ओलिम्पिक में पाँच स्वरण आठ रोप्य और छे कांस्य पदक हमारे खिलाडियों ने प्राप्त की यह उत्सा कहां से आया बहुत परिस्थितिया उनकी बदलिया ऐसा नहीं है परंतु देश के लिए कुछ कर गुजरने की प्रोर्ति बनी है और इसलिए यह कोरुणा की आपत्ति हमारे लिए स्वर का चिंतन करने का एक अउसर भी बनी है हमने अनुभो किया अपने स्वर पर आधारी कई बाते कितनी उपयोगी है उधार नार्था अपने स्वास्थे का विश्य है स्वास्थे मनुश्य की ऐसी आवश्रकता है उसको पूरा करने के लिए वो कुछ भी कर लेगा बीमार है तो उपचार के लिए घर भी पेश देगा लेकिन अच्छे उपचार और विश्वस्त उपचार जिससे निश्चिती रहेगी मुक्त रोगमुक्त होने की ऐसे उपचार लेने के लिए कुछ भी करता है तो हमने देखा कि देश में सबकी इच्छा है चिकित्सा सबको सुलब रहे सबके पास पहुश सके और चिकित्सा महंगिनों हो सब आयुवरग के लोग उसका लाब ले सके वो सस्ती और सुलब चिकित्सा पानी है तो सवा के आधार पर क्या वीचार करेंगे पहली बात है कि हमारी परंपरा में केवल इल्नेस का बीमारी का विचार नहीं किया हमने वेल्नेस का भी विचार पहले से किया है आयुरुवेद में एक पूरा प्रकरण स्वास्थे वृत्त है बीमार नहीं कैसे पढ़ना उसमें जैसे स्वच्छता का महत्व है उस पर तो कई वर्षों से हम आगे-ागे बढ़ रहे हैं लोकस्वास्थ का पब्लिक हेल्थ का विश्या है उस पर भी हमको बहुत तरीके से आगे जाना पड़ेगा क्योंकि उसमें शासन को भी बहुत कुछ करना पड़ता है समाज को भी बहुत कुछ करना पड़ता है अपने घर की और स्वयम की स्वच्छता तो हम देख लेंगे अपने मुहले की स्वच्छता पर भी जान देना पड़ेगा सारवजनिक स्थानों पर स्वच्छता बरतने की आदत लगानी पड़ेगे स्वच्छता के लिए नंबर मिलते आजकल शहरों को अच्छी बात है लेकिन दिखने वाली स्वच्छता और जहां नहीं कोई देखता वहां स्वच्छता नहीं ऐसे लोकस्वास्थे में नहीं था शलता बीमारी हवा से भी आती है और इसलिए लोकस्वास्थे के नियमों का ध्यान रखना और जीवन शैली मुख्यता ठीक करना प्राकृतिक जीवन शैली चाहिए जितनी प्रकृति के पास रहेगी उतना हम स्वस्थ रहेंगे परियावरण के साथ मेल खाने वाली जीवन चाहिए हम बे तहाशा रासाइनिक खेती का प्रयोग करेंगे तो कैंसर तो बढ़े गाई हम अगर हर जगा प्लास्टिक से प्रदूशन लाएंगे तो हम जिस सास से हवा भरते हैं वो सास अपनी विशयली हो जाएगे और इसलिए हमारे यहाँ पानी का उप्योग ठीक से करना नाप तोल कर करना पानी सबके लिए आवश्चक है लेकिन अगर हम पानी को अमरियादित खर्चा करने लगे तो सबको पानी नहीं मिलेगा और सब सुखी होंगे तभी हम सुखी होंगे नहीं तो नहीं होंगे प्लास्टिक का उप्योग कम से कम करना चाहिए कम से कम जिसको अंगरे जी में सिंगल यूज प्लास्टिक कहते उसको तो आप जीवन से हटानी के बारी आ गई और जहां बनता है घर से लेकर अंगन से लेकर मुहले गाओं जंगलों खेतों तक हरियालिय बढ़ाना वृक्षा रोपन करना कि यह करने की आवश्यक्ता है उसके लिए पर्यावरण गति दी चलाते है श्वहन चवाक पर्यावरण की एकस्तर में बहुत लोग काम करते हैं जलसंधारन से लेकर सारी बातों में पर्यावरण गतिविदी प्रत्यक परिवार में पानी बचाना प्लास्टिक खटाना और हर प्रियाली बढ़ाना इन तीन का छोटी छोटी बातों से लेकर सब में आचरन उत्पन्न हो इसके लिए प्रयास करते हैं क्योंकि यह ऐसी जो परियावरण की शहिली है वो सास्थ को भी ठीक करती है और खर्चा भी बचाती है कोरोन काल में जितने विवा होएं कितने couldn होएं हमारे धान में कई बाते आ गई कि हम जो खर्चां करते हैं वो कितना खर्चा फाल्टू होता है इससे कम में हम जी सकते जो मिलता है उसमें अपने घर ग्रिवस्ती को रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थे, शिक्षा, आतिती, सत्कार, आईसी यूने तम आवश्शक्ताओं को ठीक से पुरुना कर सकते अब कुरुना जाएगा, जाने को है, अपनी सुद्रिवी आदद को फिर से नहीं बिगाड़ना, इसका हमको ध्यान देना पड़ेगा और इसलिए परियावरन के साथ स्वास्थ को साथते हुए, हमको ये भी प्रयास करना पड़ेगा, कि सब प्रकार की प्याथियों को मान्यता देते हुए, अपने अपने प्याथि का आंकार, अभिमान तो रहना चाहिए, गोरो तो रहना चाहिए, आंकार नहीं होना हैं मतबह्त हो सकते लेकिन विरोध नहीं होना चाहिए सभी चिकित्सा पद्धतियों का समन्वय करते हुए सब को सुलब हो सके ऐसी चिकित्साम दे सकते क्योंकि कुछ पद्धतियों में इलाज महांगे हो उसका इलाज नहीं कुछ पद्धतियों में वही इलाज बहुत सस्ता हो जाता है उसी बीमारी का और गुण भी मिलता है है तो इसलिए सभी पद्धतियों का समन्वय करते हुए कैसे आगे बढ़ेंगे और सबको एकदम बहुत गंभीर चिकित्साओं का सामना नहीं करना पड़ता है छोटी मुटी रोज की बिमारिया होती है तो प्राथमिक चिकित्सा अपने गाउं में ही उपलबदर है उसमें डॉक्टर वईद्य भी हो और अंग्रेजी में कहते बेरफुट डॉक्टर्स आरोग्य रक्षक ऐसी भी कोई व्यवस्था बने थोड़ी अधिक चिकित्सा करनी है तो जिला केंद्र पर सबके लिए उपलबदर है और बहुत उच्चस्तरिय बहुत गंबीरी चिकित्सा अगर आवश्चक है तो एक-एक विभाग केंद्र पर कमिश्णरी केंद्र पर या बड़े कज़बों में उसकी व्यवस्था उपलबदर है इस प्रकार का एक तंत्र खड़ा करना पड़ेगा ऐसा समग्रस्व के आधार पर सोचते हैं तो सबको सुलब और सस्ती चिकित्सा का प्रबंद अपने देश में हो सकता है वही बात आर्थिक मामलों की है हम जानते हैं विश्व में जो प्रचलीत अर्थव व्यवस्था है उसके कारण कई समस्याएं भी खड़ी है और समस्याओं का उत्तर उस व्यवस्था के पास नहीं है सभी देशों में उसका पुनर्विचार चल रहा है बहुत उत्साह से जिन बातों की उद्गोषणा आर्थिक जगत पहले करता था आज उसने वो करना बन कर दिया है अंतरमुखो के विचार कर रहा है तीसरा रास्ता कौन सा है तीसरा रास्ता हम दे सकते हैं हमारे परंपरागत आर्थिक चिंतन की जो दुरुष्टी है वो पूर्ण है अदूरी नहीं है हमने उस्वा के आधार पर इचिंतन किया है एक शाश्वत सत्य हम पहले बताते हैं कि भाई अर्थ शास्त्र क्यों है मनुष्य की कामना पूर्ती के लिए साधन उपलब्ध कर रहने का शास्त्र ऐसा हो मानते हैं हमारे यहां थोड़ा आगे गए हमने कहा कि सुख प्राप् है उसके सुख का वो शास्त्र है जिनोंने जन्म लिया है वो सब सुख को प्राप्तों तो सभी सुखी होंगे और यह सुख कहां मिलता है सुख बाहर नहीं है सुख अंदर है और इसलिए अंदर के सुख को प्राप्त करेंगे तो बाहर की वस्तुओं से हम परियाप्त सुख ले सकते हैं अपने अंदर ही है वो लेकिन उसकी लिए बाहर की वस्तुओं परियाप्त हो सकती है नहीं तो सिद्धान्त तो प्रचलीच सिद्धान्त कहता है कि मीन्स आर लिमिटेड एंड्स एंड्लेस हमारे इस सत्यों को मान्य करके कहा है कि ऐसी अवस्था में अगर उपभोग करना है तो संयम आवश्चक है क्यों कि सुख उसमें नहीं है अवस्थू में सुख हमारे अंदर है तो बट कर खाओ उस सुख के पीछे बहते मत जाओ सुख पर तुमारा नियंतरन चाहिए और इसलिए सयम पूर्ण उपभोग न्यूनत अम आवश्चक जितना है उतना उपभोग क्योंकि यह सब हमारा नहीं मेरी अपनी प्रापर्टी नहीं है इस पर माल्कियत किसकी है किसी की नहीं इशावास्यमिदम सर्वम भगवान का बनाया है बगवान का है उसने उसका यतोचित उप्योग जिसके लिए रखाय वो लेगा सब का होने के बाद बचेगा उसमें मै अपने को चलाओंगा तेन त्यक्तेन भुंजीतमा मनुष्य प्राकृतिक और मानव निर्मिद्धन का स्वामी नहीं है विश्वस्त है उसको दो हाथों से कमाना है लेकिन उसके आधार पर सारी सुरुष्टि को चलाना है हजार हतों से बाठना है है इस सुरुष्टि के आधार पर अपने या का हर्थिक विचार ख़ड़ा है वो एकानतिक नहीं है उसमें मनुष्चय को स्रुष्टी के अंग के नाते देखात गया है सुरिष्टी का मालिक नहीं कॉंकरर नहीं कॉंकरिंग दी नेचर गलत बात है नर्चरिंग दी नेचर सुरिष्टी से जितना चाहिए उतना लेना और दाम दुगना वापस करना गिविंग बैक इस आधार पर हमारा अर्थ विचार कड़ा है और इसलिए वो एक कांगे नहीं है वो सब जगह परिवार की कलपना करता है कृषिश रच्ट है कि उध्योग श्रिष्ट है कि व्यापार श्रिष्ट है तीनों मिल कर चलना चाहिए उध्योग चलेगा मालक के लिए चलेगा कि मजदूर के लिए अरे मालिक मजदूर बीच में जो व्यापारी है वो और ग्राहक सबको एक परिवार मानकर सबके हितका विचार करके चलेगा सबको अपना-पना करता हुए पूरा करते हुए संयम से बरता पड़ेगा तब सबकी कामना पूर्णे होगी इस प्रकार के आर्थिक विचार के आधार पर आज के देशकाल परिस्थिती में क्या सुसंगत हो सकता है हमारा प्रदीर्ग जीवन रहा है उस प्रदीर्ग जीवन में हमने भी पुर्चारत किया है और इस वी सन एक से लेकर तो सत्रवी सदी तक हम दुनिया के सर्वत सर्वसमर्था आर्थिक देशते विल्यम डैली रिंपल वगरे डाटा दे रहा है यह अगर वस्थुस्थिति है तो हमारे इतने लंबे आर्थिक अनुभव से हमने जो शाश्वत तत्व निकाले है उसके आधार पर हमको चलना पड़ेगा जमाना बदला है उपर उपर का परिवर्तों उतना जरूर करना पड़ेगा विश्व भी अब दो-चार हजार साल चला है अर्थपुरुशार्थ हमें उसका भी कुछ अनुभव है वहां से भी जो उपयुकत है वो लेना पड़ेगा स्वदेशी को काल सुसंगत बनाना और विदेशी को देश सुसंगत बनाना इसके आधार पर अपने स्वग पर आधारित एक नया आर्थिक प्रतिमान संपूर्ण दुनिया को देना ये दुनिया की आभी आवश्यक्ता है स्वातंत्र में हमारे स्वाक है प्रगर्टी करण का एक स्वाभाविक आविश्कार है इसकी चिंता हमको करनी पड़ेगी और यह बात जब सोचते हैं कि तो एक सब लोग आजकल कहते हैं पहले इतना नहीं कहते ते आजकल मिल्कैते ओके ते यजनसंख्या क्रेंगे बढ़ती जा रही हुआ आई तो जनसंख्याद नीटी तो होनी चाहिए गे अपने आविचार हुआ है में एक परिषान अग tale में ट्व पॉइंट Complete वायने दो बॉलक रहे ऐसा विद्वानों ने मिलकर निश्चित किया, सरकार ने उसको सुविकार किया, यह सब हुआ है। लेकिन हमको लगता है कि एक बार फिर विचार कर लेना चाहिए। क्योंकि दो बाते हैं, सारी बातों का विचार करना, अभी आवारे देश में हमारा युवाओं का देश है। 56-57 प्रतिशत युवा है तीस साल के बाद ये सब बुड़े बनेंगे उनको खिलाने के लिए भी हाथ लगेंगे कितने हाथ लगेंगे कितने लोगों को खिला सकेंगे और उस समय जितने लोगों को खिला ना है उसके लिए काम करने वाले कितने लगेंगे दोनों बातों का विचार करना पड़ेगा इतना हम बढ़ेंगे तो परियावरण कितना जहल सकता है हमारी माता है उस दुर्ष्टी से कितनी सक्षम है उनको खुद के पहरों पर खड़ा रखने का सामर्च उनका सशक्तिकरण कितना हुआ है वो कितनी प्रबुद्ध है हम उनको कैसा ऐसा बना सकते एक पचास साल आगे तक का विचार करके एक नीती बनानी चाहिए और उस नीती को सब पर समान रूप से लागू करना चाहिए क्योंकि जैसे जनसंख्या एक समस्या बन सकती है वैसे जनसंख्या का असंतुलन भी समस्या बनती है बन रही हैんだे इसमें परिया में हम देख रहे हैं सब लोग बोल रहे हैं इसमें किसी के प्रती बुरा भाव नहीं रहता है और इसलिए हमने एक 2015 में ही प्रस्ताव पास किया इसके बारे में उस प्रस्ताव को मैं पढ़के बताता हूं जनसंख्या वुर्द्धिदर में असुन्तुलं की चुनोंगती देश में जनसंख्या नियंत्रन हेतु किये विविद उपायों से पिछले दशक में जनसंख्या वुर्द्धिदर में परियाप्त कमी आई है लेकिन इस संबन्न में अखिल भारत्य कारिकार्य मंडल का मानना है कि 2011 की जनन गणना के पांथिक आधार पर किये गिये विसलेशन से विविद संप्रदायों के जनसंख्या के अनुपात में जो परिवर्तन सामने आया है उसे देखते हुए जनसंख्या नीती पर पुनर विचार की आवश्चक्ता प्रतीत होती है विविद संप्रदायों के प्रती जनसंख्या वुर्द्यदर में बारी अंतर अनवरत विदेशी घुस्पईट वो मतांतरन के कारण देश की समगर जनसंख्या विशेशकर सीमावर्तिक चेत्रों की जनसंख्या की अनुपात में बढ़रा असंतुलन देश की एकता सांस्कृतिक पैचान के लिए गंबीर संकट का कारण बन सकता है विश्व में भारत उन अग्रणी देशों में था जिसने 1952 से ही जनसंख्या नियंदरन के उपायों की गोटना की थी परंतु सन 2000 में जाकर ही वह एक समगर जनसंख्या नीति का निर्मान और जनसंख्या आय करना था ऐसी अपेक्षा थी कि अपने राष्ट्रिय संसाधनों और भविश्य की आवश्क्ताओं को ध्यान में रखते हुए प्रजनन अदर का यह लक्ष समाज के सभी वर्गों पर समान रुप से लाग होगा परंतु दोहजार पाँच्छे का राष्ट्रिय प्रजनन एवन सार्थ सर्वेक्षन सन दोहजार ग्यारा की गणना के जीरो से छे आयोर्ग, शून्य से छे आयोर्ग के पांथिक आधार पर प्राप्ता आकडों से असमान सकल प्रजनन अदर एवन बालसंख्या अनुपात का संकेत मिलता है, यह हमारा प्रस्ताव है, तो इसलिए सुजाव हमारे ऐसे और भी लिखा है, पूरा नहीं पढ़ता हूं, लिखित भाषन में उपलब्ध है, देश में उपलब्ध समसाधनों, भविश्य की आवश्रकता हूं, एवं जनसांख्य की असुन्तलन की समस्या को ध्यान में रखते हूए, देश की जनसंख्या नीती का पुनर्यदारन कर उसे सब पर समान रूप से लागू किया जाए, सीमा पार से हो गई, अवैद घुस्पट पर पूर्ण रूप से अंकुष लगाया जाए, राष्ट्रिय नागरिक पत्रिका का निर्मान कर इन अधिकारों से तथा भूमी करिके, अधिकार से मंचित किया जाए, जो अनधिकृत प्रवेशकारी लोग है वो हमारे देश में बसने वाले सदियों से बसने वाले, पिडी दर-पिडी बसने वाले नागरिक बने हुए, किसी के प्रती ये बात नहीं है. और देशवासियों का ये आवान है कि जनसंख्या में असंतुलन उत्पन्न कर रहे हैं सभी कारणों की पहचान करते हुए जन जागरन ज्वारा देश को जनसांख्य की ये असुन तलन से बचाने की सभी विधी सम्मत प्रयास करे कैरों में एक परिशद हुई थी राक्टरों की उसमें सब के साथ अपने देश का जो अधिकृत संकल्प है डॉक्टर मन मोहन सिंग उससमें प्रधान मंत्री थे उस संकल्प के बाहर इसमें कुछ भी नहीं है कि सब उसके मर्यावा के अंदर है क्योंकि कुछ ऐसी परिस्थितिया आती है अभी जैसे एक अचानक आ गया वायवे सीमा के पार तालिबान खड़ा हो गया अब तालिबान का पूर्वचे रित्र क्या है हम सब जानते हैं और उसकी जो बाते हो रही है वो दो प्रकार की हो रही है कभी कहता है कि अच्छे रहेंगे कभी कहता है कि नहीं हम वही है पहले से तो इसका एक्सपर्टस अंकेत है कि हम सो सावधान रहना चाहिए और तो और उस समय उसका समर्थन करने वाले जब खड़ा हुआ तब रशिया भी था तुर्कस्तान भी था चीन और पाकिस्तान तो आज भी है अब तालिबान बदला भी होगा पाकिस्तान बदला है क्या अइसा तो बिल्कुल नहीं है चीन का इरादा भारत के बारे में बदला है क्या ऐसा तो बिल्कुल नहीं है और इसलिए यह मानते हुए भी रुद्ये परिवर्तन हो सकता है बुरा से बुरा आत्मी भी बदल सकता है बाचित से समवाथ से बाते हल होती है प्रेम से अहुसा से मामला ठीक हो सकता है इसको मानना चाहिए इसके प्रयाज भी जारी रखने चाहिए लेकिन अपनी सावधानी अपनी तैयारी को पूर्ण रखते हुए हमको सजग भी रहना चाहिए हमारी स्वीमा सुरक्षा और अधिक चाक्चोबंद होने की आभश्च्रकता है जहां बार बार आकरमन होते वहां तो ठीक ही है लेकिन जहां नहीं होते नहीं होते ऐसा हम कहते हैं लेकिन चोरी चुपे होते रहते हैं सागरी सीमा है हमारे सागरी प्रदेश में जो टापू है देश के अंदर की बाते हैं इन सब को बहुत अच्छा करना चाहिए इंटरनेट के उप्यों के कारण अब साइबर सिकुरिटी का अभी प्रष्टना खड़ा हो गया है उसके मामले में हमको बहुत आगे जाना पड़ेगा हम जाएंगे और ऐसी बातों का परिणाम अंदर उपद्रवी लोगों के मनोबल पर न हो हुआ तो भी वो कुछ न कर सके ऐसा आमको ठीक रखना पड़ेगा अभी अभी जम्मू कश्विर में होकर आया वहां सामान्य जनता को 370 हटने के अच्छे लाब मिल रहे हैं उसको तो मानते हैं लेकिन और आगे बढ़ते हुए उनका देश के साथ सात्मी करण हो इसके प्रहाज बढ़ाने की अवश्यक्ता है मन से एक होना चाहिए भारत से किसी भी भारतिये के रिष्टा लेंदेन का नहीं है हम भारत माता की पुत्र है हम भारत के अंग है कश्मीर की जनता को उसके मन में उस भावना को हमको विकसित करना पड़ेगा इस दुरुष्टी से शासन के समाज के दोनों के प्रयास चल रहे और बढ़ने चाहिए उसमें गति आनी चाहिए यह अगर हम करते हैं तो फिर आतंकवादियों की गति विद्यों का भी बंदोबस्ट करना पड़ेगा कि अभी त्युन्सों तर हटने के बाद उनके प्रती जो डर था वो भाग गया अब वो डर से ही काम लेते थे तो उस डर को वापस लाना उनके लिए आवश्यक है इसलिए चुन-चुन कर जैसे पहले करते थे मनोबल गिराने के लिए टार्गेटेड वायोलन्स लक्षित यूंसा वो कर रहे हैं उद्देश है कही है उनका कि अपने डर को फिर से स्थापित करना और समाज वहां संगर्श कर रहा है वो कह रहा है कि एक बार डरे डरे अपने डरेंगे आप डर को वापस नहीं ला सकते लेकिं शासन को भी बड़ी चुस्ती से इसका बंदोबस्त करना पड़ेगा तब इस संगर्श को हम ले लेंगे चीत लेंगे हिंदू समाज को इसब करना पड़ेगा और हिंदू समाज के अपने भी कुछ प्रष्ण है हिंदु समाज के मंदिरों की स्थिती बहुत अच्छी नहीं है लेकिन देश के हर भाग में अलग अलग है दक्षिन के प्राया सभी मंदिर सरकार के अधिन है छोटे-छोटे मंदिर जो स्वतंत्र है वो उपिक्षित है बाकी भारत में कुछ मंदिर सरकार के अधिन है कुछ मंदिर भक्तों के अधिन है सरकार के अधिन भी कुछ मंदिर बहुत अच्छे चलते हैं बहुत सुन्दर साप सुत्रे प्रिर्णा देने वाले भक्तों की मदद समाज की सेवा करने वाले सरकार के अधीन भी है और भक्तों के अधीन भी मंदिर बहुत अच्छल चल रहे दिल्ली का जंडे वाला मंदिर है अपने आपास में शेगाओ का मंदिर है भक्तों के अधीन है उत्तम चल रहे व्यवस्थित चल रहे पवित्र चल रहे स्वच्छ चल रहे और समाच की भी कई प्रकार से सेवा करते हैं ऐसे व्यवस्था पेंगे दुर्ष्टी से वैश्णोदी भी मंदिर सरकार नहीं लिया ठीक ठीक चल रहा है जगमोंजी थे वो श्रद्दालू थे इसलिए ठीक हो क्या प्रबंद्र लेकिन जहां ऐसा नहीं है वहां क्या हो रहा हए मंदिरों की जमीन बेची गई मंदिर की संपत्थी हडपी जाती हिंदू मंदिरों की संपत्थी अहिंदु जिनको दियु दिवी दिवयस्द्व परफश्रदधा नहीं है उनके लिए लगाई जाती हनुस को भी अवश्यक्ता आ हुँक है और इसलिए सुप्रिम के निर्ने भी सब्क्रकार के मंदिर के माली कोण है और कोई नहीं हो सकता मुझारी के वल व्यवस्था यह भी का से कि सरकार व्यवस्था उत्पन्न करने के लिए कुछ समय तक ले सकती है एक दो तीन वर्ष उसके बाद वापस करना पड़ेगा और इसलिए एक बार इसका निरने होना चाहिए ठीक से और निरने ये भी होना चाहिए हिंदू समाज इस मंदिरों को कैसे रखेगा हिंदू समाज की क्या वेवस्था है अपने मंदिरों को जैसे वो पहले समाज की जीवन के केंदर हुआ करते थे वैसे चलाने का क्योंकि हिंदू समाज की श्रध्धा जगे हिंदू समाज का बल जगे हिंदू समाज के लोगों के आपतियों का निवारन हो उनको श्रध्धा मिले उनको सहरा मिले इस दुरुष्टी से हिंदू समाज की यह जो सारी विवस्था हैं आज भी है पतित हो गई है उनको ठीक करने के लिए हिंदू को जगाना पड़ेगा क्योंकि हिंदू समाज का ऐसा होना ही सारी बातों का आदार है हमारे देश का स्वा अध्यात्मिक है उसमें अनेक पूजाएं आ सकती है बाकी पूजाएं समाई भी जा सकती है वो पूजा पर निर्वन ही करता शासन प्रशासन देश को कैसे चला गया एक बात होती है लेकिन देश को तो सही अर्थों में समाज चलाता है और अपने समाज क का जो स्व है वो स्व छोटी पहचानों के संकुचित अहंकार को भूल कर उनको स्विकार करना पहचानों को उनका पूर्ण सम्मान करना उन सब पहचानों को आदर और विकास का अवसर मिलना परंतु उसके अहंकार में फसना नहीं उससे बड़ा हम सब एक समाज है यह संपू पुरुन भारत वर्षा हमारी मात्रुभूमी है राष्ट्र हमारे यहां राज्जा अधारित नहीं है नेशन स्टेट नहीं है हमारे यहां जनपद वती भूमी इराट्र का अधार है जनपद याने समाज समाज याने केवल भीड नहीं समाज याने एक समान लक्ष लेकर आग को मानने वाला हुए यह भारत वर्ष व्यवस्थाओं में भी विविधता लेकिन सदय वह एक राष्ट रहा है और उसका स्वह है सभी विविधताओं का स्विकार सम्माद सब उपासनाओं का हम स्विकार कर सकते हैं यह बात सही है कि उपासना आकरमनकारियों के साथ भी दुनिया की दो यहां आई है शरनातियों कर भी दुनिया की दो उपासनाओं यहां आई है यहुदियों और पार्सी इसलाम और इसायर आकरमकों के साथ प्रवेश कर गई है आक कि नो इतियास हो गया उन आक्रम को के साथ अनाता नहीं है किसी का सब अपने उन हिंदु पुर्वोजय को वहुशे जये जो इस विविधता को एकता का ही आविश्कार मान कर सब का सुईकार सम्मान करते थे आपस में प्रेम से मिल जूल कर रहते थे और सभी एक दूसरे का अ कि उन्हीं हिंदु पुर्वोजय को सब वहुशे जये वही भारत वर्ष सब की मात्रु भूमिय है जिसके सिवाए किसी को गति नहीं है और कहीं है और उसकी यह सब को अपना मानने वाली साप Chapter मास्कुरती विश्वा वारा ऐसाставля क्रें सावरों सी जिसको ग्याएन मनुश्य में मनूश्यत्व को दितनेवाली उस संस्कुरती का असर सब पर है उस संस्कुरती को मान कर सब पर चलना यह सब ने मानने करना चाहिए इसमें किसि को फूजा नहीं चोड़ने पड़ती भाता है कुछ नहीं छोडना पड़ता अपना अपने मन बारत की एकात्मता अखंडता वापस आएगी यही इमोशनल इंटिग्रेशन का गया है जिसका आवाहन अपने सम्मिधान ने किया है इसके लिए सबने प्रयास करना चाहिए ऐसा दिग्दर्शन किया है और यह सारा तब समझेंगे लोग जब हिंदू समाज ऐसा होके दिखाएगा हम अपने छोटे-छोटे अंकार भूलकर सबको अपनानी की नियत रखे हमारी सौंस्कृति तो सबको अपनाती है हमको डर नहीं लगना चाहिए किसी को अपनाते समय डर लगता है क्योंकि हम दुर शक्ति संपन्न होना पड़ेगा हुआ मैं शंकर का वह क्रोधा न लकर सकता जगती क्षार अक्षार हुआ है सा बल होना पड़ेगा लेकिन जगती को अक्षार नहीं करना है भूभाग नहीं शत्यच्प मानों के रदय जीतने का निश्च्च है जो हात उठाए उसका हात न रहे इतना सामर्थ होना चाहिए लेकिन सामर्थ का उप्योग क्या करना चाहिए दुर्बुलों के रक्षा कि शील और सक्ति को साथ में लेकर हिंदु समाज को चलना चाहिए क्योंकि दुनिया दुष्टों की है वो बिना शक्ति सत्य को भी नहीं बानती तो हिंदु समाज को अपने बेद भूल कर संगटित होना पड़ेगा शक्ति संपन्न होना पड़ेगा सब को समझना पड़ेगा कि इस अर्था में हम सब हिंदु है इसको समझा इसलिए तो हमारी इतिहास में राणा संगा के साथ अक्बर से लड़े बाबर से लड़े हसंखा मेवाती हो गए राणा प्रताब के साथ अक्बर को टक्कर देने वाले हकिम का सूरी हो गए खुदा बक्षा और गौश खा जो अंतिम सासकर जहासी की राणी और उसके वहुशेजों के साथ रहे वो हो गए पंडित राम प्रसाद बिस्मिल जी के जिगरजान दोस्त अश्फाग उल्ला खान जैसे करांदिकारी उसी ने हम को दिये कि बारा मुल्ला में कबाईलियों के आकरमन के आगे देश के एकात्मता को किसी प्रकार से समझोते में न लाते हुए अपना बलिदान करने वाले मक्पूल शेरवानी भी उसी के कारण हुए अपने सेना के वीर जवानों में बिर्गेडर उस्मान से लेकर हवालार अब्दुल हमीज जैसे वीर इसी के कारण हुए इतिहास है कभी इसलाम अक्रमक के नाते आया उनसे हमारा नाता नहीं है आज हमको मुसल्मान रहना भी है हम रह सकते अपना देश उदार है हमारे आदर्शा ऐसे मुसल्मान होंगे जो देश के प्रतिनयों चाहर हो गए हमारा जीवन वैसा बनना चाहिए हिंदू समाज अपने आपको संगटिच शक्तिसंपन बनाकर इस अपनत्व की भाशा से ल दोग समझ जाएंगे कि आतंक कट्टरता द्वेश और स्वार्थ के समय में दुनिया में कोई नहीं है जो इससे तारेगा केवल वह इंदू समाज है वो जो सबको स्विकार करता है और वो शक्तिसंपन्न है वो इस दाहित्व का निरवा कर सकता है यह भारतिया सौंस्कृत सबको दे सकता है उसमें वह बल खड़ा हो गया है इस बल को खड़ा करना अपना काम है इतिहास की घटनाओं को विद्वेश के लिए नहीं समर्ण करना है उससे सबक लेकर यह न बढ़े विद्वेश इसके लिए सुनना है जन्मे जैने व्यास जेको सरपयद ने उसका जब खंडित हुआ तब यही कहा कि हमने सुना कि हमारे जो पूर्वश थे कोरो और पांड़ो उनमें बड़ा भैंकर सम्हारकारी युद्ध हुआ यह कैसे हुआ यह आपस में शत्रुता क्यों बढ़ी द व्यास जी ने महाभारत की कहानि बटाई बढ़ बनाने के लिए नहीं करने के लिए भारत के साथ संपूर्ण मानावता की परस्पर आत्मियता सिदा के लिए अभिन्न रूप से जुड़ी है उस भारत को उस परंपरा को सौंस्कृति को समाज को सर्वांग सुंदर रूप से सबल होकर खड़ा होना पड़ेगा हम सब को हिंदू के नाते व्यक्तिगत स्तर पर बल साहश तितिक्षा धैरिय ओज शारीरिक मानसिक बहुत दिक तिनों प्रकार का इसकी साधना करनी होगी समाज के नाते सारी बातों का उपाय करने के लिए सामुहिक कार्य करने का अभ्यास करना होगा सामुहिक्ता से चलने की स्वभाव में आदट डालनी पड़ेगी यह बल किसी की विरोध और प्रतिक्रिया में नहीं है हमारी फूट के चलते हमको तोड़कर अपने स्वार्थ के उल्लू सिधा करने के लिए सब लोग ताक पर है इसको समझते हुए और यह हमारा स्वभाव होना चाहिए हिंदू के नाते संगटित रहना बलसंपन रहना संपूर्ण मानवता के लिए अपने बलका उप्योग करना यह कर्तव्य निर्वाह करने के लिए ऐसे हिंदू समाज को खड़ा होना पड़ेगा क्योंकि जागरुत संगटित बलसंपन और सक्रिय हिंदू समाज ही सब समस्याओं का समाधान है यही काम तो हम करते हैं भारत के और से भारत के भारत की जो प्रगती है उससे विकास की अपेक्षा भारतियों की जैसी भारत से वैसे संपूर्ण विश्व की अपेक्षा है एक नई राह दिखाने की उसके लिए भारत को तयार करना अपनी विविधता को अपनी एकता का श्रंगार बनाकर बलके साथ सब प्रकार के जीवन का उत्तम उदारन बनकर दुनिया में खड़ा संपूर्ण देश को प्रेम से पुकारता ललकारता हुआ अपनी छत्र छाया में अधिक अच्छे मनुष्य बनकर सुरुष्टी के साथ कल्यार की रहा पर अगरेसर करने वाला विश्व गुरु भारत हमको खड़ा करना है संग के स्वैंशोकों के अपेक्षा इसके लिए है और आप सब समाज के लोगों बदल जाएगा वह भाग्य बदलना है वह भारत की आवश्यक्ता है वह समय की विश्व की आवश्यक्ता है और इसलिए ब्रांति जन्मन की हटाते क्रांति का संगीत गाते एक के दशलक्ष होकर कोटियों को है बुलाते इस पद्धती से हमको आगे बढ़ना है क्योंकि झाल